नमस्कार दोस्तों मैं एंकिली सुकर्मा आप सभी का आपके अपने यूट्यूब शेनल डीवी आनलाइन एशडी में स्वागत करता हूँ दोस्तों आरार्बी एंटीपीशी और आरार्शी गुरूपडी के एक्जामों को ध्यान में रखते हुए हमारे इस चैनल पे जितने भी आरार्बी के ओल्ड आफिशिली पेपर हैं उन सभी पेपरों का सलूशन करवाया जाता है तो दोस्तों अगर आप अपनी तयारी को और बेहतर बनाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से चुड़िएगा और दोस्तों अगर आप सीरीज हमारी जोनटी पीशी की चल लही है अगर इस उरीज आपको पसंद आ रही हो तो आप हमारे जुडियो को लाइक कर ये अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यदा सेेर कर जाएगा अगर हाँ दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हों तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल घंटी जरूर दबाईएगा दोस्तों आप हमारे WhatsApp ग्रूप और Telegram ग्रूप से जोड़ सकते हैं इन सभी का description में लिंक आपको मिल जाएगा और दोस्तों अगर पेपर का आप PDF पाना चाहते हों तो आप उसको भी description में दिये गया लिंक से पेपर का पूरा PDF दाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तों आज हम RRB NTPC के 5 April 2016 के 3rd shift का पेपर लेकर इसको solve करेंगे इसमें जितने भी math question आए हुए होंगे हम लोग हल करना सिखेंगे तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का अपना पहला question पहला question दोस्तों हमारा यह रहा है परसेंट छोड़ कर देंगे तो यह हमारा कितने कभी केगा 65% कभी केगा और यहां पर कितने कभी रहा है 26,000 रुपय का अब जदी छूट 15% हो तो जब 15% छोट देंगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा 85% पर जाएगा तो उसका विक्रेमूल गयाद करें विक्रेमूल हमको नहीं पता है अब दोस्तों जब यह हमारा ऐसे हो जाता तो इसको क्या करते हैं क्रास मल्टिप्लाई कर लेंगे जब क्रास मल्टिप्लाई कर लेंगे तो यह आ जाएगा 65% multiply question mark और यहां पर हो जाएग 26,000 multiply 85% बटे कितना हो जाएगा दोस्तों हमारा 65% तो दोस्तों परसेंट से परसेंट हमने हटा दिया और यहां पे अगर हम काटें इसको दोस्तों तो इसको 13 से काटने 13,65 हो जाता है दोस्तों 13,26 और आगे हमारे 3,0 हमने बना दिया 5 से दोस्तों भी यह कट रहा है तो 5,4 को 20 हो जाएगा आगे 2,0 हमारे बन जाएगे तो फाइनली दोस्तों हमारा आगे है question mark की value बन जाएगी हमारा यहां पे बनेगा 400 multiply हमारा 85 अब अगर दोस्तों इनका multiply कर दें तो यह 00 हमने वह रख दिया 4 का multiply जब 5 मैं करेंगा 4,25 हो जाएगा कहरी हुआ 2,4 थे 32 दो दोस्त इतना हो जाएगा तो उसका हो जाएगा 34,000 रुपए तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा option number D next question देखते हैं दोस्तों next question हमारा यह रहा दो संख्याओं का HCF 6 तथा LCM 108 यदि एक संख्या 12 है तो दोसरी संख्या ग्याद कीजिए तो दोस्तों इसका formula हम जानते हैं first संख्या multiply second संख्या बराबर HCF multiply LCM तो दोस्तों अब हमको यहाँ पेर 12 संख्या है दूसरी संख्या हमको नहीं पता दूसरी संख्या हमने से कंड वैसे लिए HCF पता है दूस्तों escuela चाहे LCM पता है दोस्तों हमको 108, अब दोस्तों हमको 2nd संख्या निकालने के लिए एक आगया तो 6 x 108 अपान का कितना हो जाएगा दोस्तों, यह 12 हो जाएगा, तो अगर दोस्तों 6 से काट दें, तो 6, 2, 12 होता है, और 2 से अगर इसको काटें, तो 2, 5, 10, 2, 5, 2, 4, 8, तो दोस्त इसका right answer हो जाएगा, option number B हो जाएगा, next question देखते हैं दोस्तों, next question हमारा ये रहा, 3.6, कॉमा करके दूसरी संक्या दी गए, 6.9 तथा 11.4 का चतुर्था अनुपात, चतुर्था अनुपात, यानि क्याद कीजिए, fourth preparation number निकालना है उनको, तो दोस्तों जब कभी भी चतुर अनुपात मुशा जाता है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर 3.6 और ये अनुपात हम लिकर के 6.9 और यहाँ पर समानुपात 11.4 और यहाँ पर अनुपात, चतुर्था अनुपात हमने X समान लिया, अब दोस्तों ये जब ऐसे बनता है, तो हमारा ये बाहरी संख्याओं का multiply और यह आंत्रिक संख्याओं का multiply कर लिया जाता है तो यहाँ पे 3.6 multiply हमारा x हो जाएगा और यहाँ पे 6.9 multiply 11.4 हो जाएगा दोस्तों अब अगर हम x की value find करें तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा x 6.9 multiply 11.4 दोस्तों अपान कितना हो जाएगा 3.6 अगर दोस्तों इसका ये point से ये point हम cut कर देते हैं और इसको हम 3 से cut कर दें तो 3,1,3,3,2,12 और यहाँ पे 3,2,12,3,2, 6 होता है यहाँ पे 3,2,6 और यहाँ पे 3,3,9 तो अब यहाँ से अगर इसको और भी हम simplify करें तो हो जाएगा दोस्तों यहां पे आ जाएगा हमारा 23 multiply 114 अपान कितना हो जाएगा दोस्तों 12 अगर इसको हम दोस्तों 2 से कट कर दें 2 चंग 12 हो जाएगा और 2 पंचे 10.24 अब तो दोस्तों यह हमारा अभी 3 से और कट जाएगा 3 दोना 6 हो जाएगा यहां पे 3 एक अनम 3, 3 नमा 27 तो फाइनली जो अब यह आया इसका multiply कर लेते हैं तो अब इसका multiply करें दोस्तों तो 19 का multiply 3 में करेंगे 19 तरी को 57 होता है, 57 कि हमने 7 रख दिया, carry हुआ 5 हो गया दोस्तों उन्हें इस दोना 38, 38, 35 अगर हम जोड़ेंगे तो दोस्तों हो जाएगा 43, 43 कि हमने फूरी 43 रख दिया और एक अंक बाद दसमनों रख दिया, अब दोस्तों बटे दो लिख हमने बटे दो लिख दिया, अब इसको अगर हम divide कर दें तो यह हो जाएगा हमारा 2 दोना 4 और 2, 2, 192, 2, 18 हो जाएगा, 17 था, 28, 16 हो जाएगा दोस्तों, तो 28, 16 और बचा कितना 2, 15, 10 तो फाइनली दोस्तों हमारा आ गया 21.85 तो हमारा 21.85 जो लिखा हम फाइनली लिख सकते हैं दोस्तों, 21.9 लिख सकते हैं दोस्तों, तो इसको हम, हमारा option number किसमे right हो जाएगा, option number हमारा डी right हो जाएगा, आई होग दोस्तों आपको समझ में आया होगा, next question देखते हैं दोस्तों, next question हमारा ये रहा, दिया गया है, यदि a plus 2b बराबर 55, a minus 2b बराबर minus 3 तो b का मान पूशा गया है, दोस्तों, यहाँ पे दिया गया, a plus 2b बराबर 55 दिया है, और यहाँ पे a minus 2b बराबर minus का 13 दिया गया है, तो हमको दोस्तों निकालना क्या है, b की value निकालनी है, तो हम इनके चिन्हों को different कर देते हैं, तो यह a, a हमारा कट जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा, दोस्तों, 4b आ जाएगा, और 55 और 13 दोस्तों, add हो जाएगा, तो 5, 3, 85, 16 हो जाएगा, अब अगर दोस्तों, b की value निकालने, तो 4, 95, 4, 47, 28 आ जाएगा, तो finally b की value दोस्तों, हमारे कितनी आ गई, 17 आ गई, यह निए, अपसर नमर इसका c right हो जाएगा, next question देखते हैं, दोस्तों, next question हमारा ये रहा, दिया गया है, एक series दी गई है, कहा गया, इसका आउसद गया किजिए, दोस्तों, हम आउसद के लिए जानते हैं, average निकालने के लिए क्या होता है, average पराबर सभी पदों का योग बटे, जितने पद होते हैं, उनका भाग दे देते हैं, तो अगर दोस्तों, इनको सब को plus करके लिखें, one plus nine, plus seven, plus three, plus five, फिर again five, दोस्तों, दिया गया है, और फिर यहाँ पे six, और फिर यहाँ पे four है, two है दोस्तों, और eight है, अब हम सब संख्याओं का देखने संख्या कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, दोस्तों, दस हैं, तो दस संख्याओं का भाग दे देंगे, अब इनको सब को कर हम add करेंगे, तो दोस्तों, फाइनली आ गया, पच्यास, बटे दस, तो यह हमारा कड गया, तो कितना एओरेज आ गया है, दोस्तों, एओरेज आ गया, दोस्तों, इसका राइट एंसर हो जाएगा, आप से नंबर दोस्तों, c, next question देखते हैं, दोस्तों, next question हमारा यह रहा, तो दोस्तों, ब multiply 99 ऐसे भी बात वही है दोस्तों का multiply करना है तो हम क्यों ने 902 की square समझ ले 902 की square यानि कि 100 से कितना कम है एक कम है तो यहां पर हम 902 से एक कम कर देंगे तो 98 आजागा दोस्तों अब एक कम है तो एक का हम square करके दो अंकों में रख देंगे तो एक के square एक आएगा लेकिन हमकों को दो अंकों में रखना तो जीरो एक आ जाएगा तो finally दोस्तों इसका multiply करने पर कितना आ जाएगा हमारा 9901 यानि आपसा number इसका भी राइट हो जाएगा नेस्ट कुशन देखते हैं दोस्तों नेस्ट कुशन हमारा ये रहा और बावन डिग्री बराबर भी दिया है तो अब दोस्तों यहाँ पर हमारा दिया गया है तो अगर दोस्तों इसको हम लिख लें कॉट 90-38 बराबर भी तो अब दोस्तों यहाँ पर कॉट 90 से अगर 38 हम घटा देंगे तो दोस्तों 52 ही आ जाएगा अब हम जानते हैं कॉट 90-theta क्या होता है दोस्तों तो यह होता है टैन थीटा तो थीटा के वेलू यहाँ पर कितनी दीगी गई है 38 बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों भी तो दोस्तों हमको यही वेलू निकालना था कि 10 38 की वेलू कितनी हो जाएगी तैन 38 डिग्री के वेलू मर कितनी आ गई बी आ गई तो इसका आपसर नमर क्या राइट हो जागा दोस्तों डी यह नहीं की दी राइट होगा नेश्ट कुशन देखते हैं दोस्तों नेश्ट कुशन हमारा यह रहा कुशन में दिया गया है 75 विद्यार्थियों के समय में 12 विद्यार्थी केवल बंद गोभी टोटल यहाँ पे दोस्तों हम देख लेते हैं टोटल इस्टूडेंट है 75 उनमें से बंद गोभी खाने वाले बच्चे कितने हैं 12 कि बंदभु भी खाने वाले बच्चे कितने हैं दोस्तूं बारा को दो बंदभ भी opening फोल भी कि फोल भी पंद्रा बच्चों को पसंद 21 बिद्धियरतीयों को केवल गाजर पसंद है तो गाजर पसंद है 21 बच्चे को 12 बच्चे को गाजर प्लस बंद वो भी पसंद है तो 12 बच्चे ऐसे हैं जो गाजर और बंद वो भी खाते हैं 13 बच्चे केवल सिमला मिर्च सिमला मिर्च वाले दोस्तों कितने हो जाएंगे सिमला मिर्च वाले बच्चे हो जाएंगे तेरा अब दो विद्यार्थियों को सिमला मिर्च तथा फूल गोपी दोरों पसंद है तो सिमला मिर्च प्लस फूल गोपी तो ऐसे कितने बच्चे हैं केवल दो बच्चे हैं अब question में पूच्छा क्या गया है दोस्तों पूच्छा गया है बंद वो भी पसंद ना करने वाले विद्यार्थियों का प्रतिसत कितना है तो बंद वो भी पसंद ना करने वाले विद्यार्थि कितने हो जाएंगे ये 15 हो गए फूल वो भी गाजर 21 तो अब दोस्तों बंद वो भी ना पसंद करने वाले बच्चे कितने हो जाएंगे अगर हम इनको एड़ करें तो हो गया दोस्तों बंद वो भी फूल वो भी के 15 हो तो यह दो बच्चे और ले लेंगे दोस्तों अब इनको अगर हम सबको आइड कर दें तो पांच एक छे ती नौ दो ग्यारा की एक हो जाएगी हांसिल लगा एक दो दुचार एक पांच तो 51 बच्चे ऐसे हैं जो बंद गो भी नहीं पसंद करते हैं तो इनका पृतिसत बता ना है तो अब उनका परसिंटेज हमको निकालना है दोस्तों तो हम क्या करेंगे यह एक क्याओन बच्चे बंद को भी नहीं खाते हैं टोटल बच्चे कितने हैं 75 कितना 100 दोस्तों अब इसको कट कर दें पचीस तिल को पचीस चोको सो अब अगर इसको हल करें तो यह आ जा आने वाले बच्चों का परसिंटेज कितना आ गया और 60 अगया तो इसका आफसे नंबर क्या राइट हो जाएगा आफसे नंबर डी राइट हो जाएगा आई होब दोस्तों आपको समझ में आया होगा नेश्ड कुशन देखते हैं दोस्तों नेश्ड कुश्चन यह रहा हम एक सबजी खाने वाला बंद वो भी 12, फुल वो भी 15, गाजर 21 और ये सिमला मिर्च 13 तो दोस्तों 12, 15, 21, 23 को अगर हम जोड़ेंगे तो 12 और ये 13 जोड़ेंगे तो 13, 12 कितना हो जाएगा दोस्तों? 25 हो जाएगा, अब 25 में अगर हम 15 जोड़ें, 40 हो गया, 48, 20, 61 हो जाएगे तो सिंगल हमने देखा कि कितने विद्यार्थियों ने केवल एक सबजी खाई है तो वो टोटल 61 बच्चे हैं जो कि एक सबजी खाते हैं, कितने बच्चे हैं? 61 बच्चे हैं नेस्ट कुशन देखते हैं दोस्तों, नेस्ट कुशन हमारा ये रहा, इसमें पूछा गया गाजर पसंद करने वाले और फूल गोभी पसंद करने वाले विद्यार्थियों का अंतर कितना है? तो गाजर पसंद करने वाले, फूल गोबी पसंद करने वाले, विध्यारचीयों का अंतर पूछा गया है, तो बैड कुशिन पर आते हैं लोग, ये जाजर पसंद करने वाले, जाजर के 21 ये हैं, और गाजर के 12 ये हैं, तो 21 लॡारा जोडेंगे, 21 दो 23 दुस स्थ23 हो गया, तो गाजर के बच्चे दोस्तों कितने हो गए तेंटीस हो गए गाजर के टोटल कितने हो गए तेंटीस हो गए अब दूसरा दिया गया है फूल गोभी अब हम फूल गो भी के बच्चों को देख लेते हैं तो दोस्तों फिर से बैक कुशन पर आते हैं फूल गो भी देख लेते हैं फूल गो भी पंदरा यहां पर खाते हैं फूल गो भी और फूल गो भी दो यहां पर खाते हैं पंदरा दो 17 बच्चे फूल भो भी खाते हैं तो अब यहाँ पे 17 हमने क्या कि यह माइनस कर दिया अब इनको कह रहा अंतर बताने के लिए कहा है दोस्तों तो हम अंतर कर देंगे तो 13 से अगर दोस्तों हम साथ गटाएंगे तो 6 बचेगा यहाँ पे बच्चा हमारा 2 से गटाएंगी यह तो दोस्तों फाइनली हमारा अंतर कितना आ गया 16 आपसर नमर इसका C राइट हो जाएगा नेश्ट कोशन देखते हैं दोस्तों नेश्ट कोशन हमारा यह रहा दिया गया है E तथा F मिलकर एक कार को 10 दिनों में कर सकते हैं यदि यदि E अकेला उसी कार को 30 दिनों में कर सकता है तो बताइए कि F अकेला उसी कार को कितने दिनों में कर सकता है चलिए दोस्तों टाइम एंड़र का कोशन है E और F मिलकर किसी कार को 10 दिन में 10 days में समाब कर देते हैं यदि E अकेला आजाये यदि E अकेला उसी काम को 30 दिन में खतम करता है तो बताएं कि F अकेला तो इन दोनों कैलस्ययम कितना आजाएगा 30 तो दोस्टों इन 10 का जब टोटल काम कमारे पास 30 है अग्ये 10 दिन में 30 काम खतम करते हैं एक दिन में दोनों मिलके कितना काम करते होंगे तीन काम करते होंगे यह एक दिन में कितना काम करता होगा एक काम करता होगा अब दोस्तों को यहां से पता है कि ई की छम्ता कितनी आ गई एक दिन में काम करने की एक हमको तीन बनाना दोनों मिला कर तो इसकी हम दो रगने तभी तो दो और एक जोड़ देंगे तीन हो जाएगा हमारा तो दोनों की छम्ता मिल करके एक दिन में कितने काम करने की है तीन तो पूछा क्या गया कु नेस्ट कुशिन देखते हैं दोस्तों नेस्ट कुशिन हमारा ये रहा दो संख्याओं का गुरन फल 24 था था उनके वर्गों का योग फल 52 तो उनका योग फल गयाद कीजिए दो संख्याओं का गुड़न फल 24 तुमाना दो संख्याओं A और B हैं इनका गुड़न फल हमने कर दिया तो 24 हो गया अब कराओं उनके वर्गों का योग 52 है तो दोस्तों अगर इनके हम दोनों संख्याओं के वर्ग करके योग कर दें इनका कितना हो जाता है बावन हो जाता है तो उनका योग फल ग्याद कीजिए तो यानि कि A प्लस B दोस्तों हमको ग्याद करना है ठीक है तो अब दोस्तों हम इसको करेंगे क्या सिंपल बन गया अब यहाँ पे अगर हम कर दें A प्लस B का होल स्क्वाइर बराबर अगर हम कर दें तो दोस्तों हम जानते हैं फार्मूला A स्क्वाइर प्लस का B स्क्वाइर प्लस का 2 A B तो दोस्तों हम जानते हैं A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर कमान यहां पर कितना दे रखा है 52 हमने हमें 52 रख दिया तू और एबी कमानी हैं पर कितना दे रखा है 24 हमें 24 रख दिया अब दोस्तों ये 52 हमारा और ये 24 दूना 48 हो जाएगा अब दोनों को जोड देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा 100 अब 100 को हम अगर लिखें तो ये हमारा A प्लस B का होल स्कुर्ण था तो फाइनली A प्लस B हमा तरह ये रहा अब बस दोस्तों इसको हमको सिंपल करना है तो हम ये संख्या और कि संख्या का एड करेंगे अगर तो एड करने पर आ जाएगा च्छै एक साथ आ जाएगा और साथ तीन दस की जीरो हो जाएगा कहरी हुआ वन आठ चार बारा एक तेरह हो जाएगा हांसिल ल पन या पांच जार पांच पांच drawn तीर पंदिया गया अब दोस्तों में कि वैली निकाल निया है तो हम ये 15 Corp 130 7 और जो ये 5553 ये इधर माइनस में आ जाएगा तो दोश्तों इधर самыхने पच्छी तीर पन ہیں दोस्तों ये इधर माइनस में आ जाएगा अब बरबर हमारा क्या पांच घटाएंन के दोस्तों सात आ जाएगा और यहां पर पचाह चारत हो गया चार चाओदा से पाच घटाएंनके दोस्तों तो न वा जाएगो तो 97049 इसकी value आजाएगी аहे नहजार 7704 तो a videos का दुस्तों ये रैप हो रहा है। नेस्ट कुशन देखते हैं दोस्तों, यह रहाँ рук descices रूपया में घजी गई है। यादी छूव फंद्रा परशंट हो तो वस्तू का विक्रय मूल ग्याद कीजिए तो दोस्तों कोई एक वस्तों इसको 10% छूट पर तो यानि कि वस्तों कितने बिकी होगी 90% पर बिकी होगी अब कितने की बिकी है दोस्तों वस्तों 36-100 में बिकी है यदि छूट 15% होती तो 15% छूट देने पर कितना आता आप 85 पर्सेंट आता दोस्तों और यह मतलब तो अब दोस्तों के उसाओ इसे ही इनका क्या करतें ऐसे हैं कूल्टिप्लाइ करींगे तो यह कोड़े और स्फेल्टिप्लाइ कुरे कोड़ाइब बराबर के अब 36, 85% अब दोस्तों को यह क्या कर लेंगे हमने यह 0 से यह 0 कैंसिल कर लिया और यह % से यह % खतम कर दिया और 9,436 यह दवर 40 मचा अब दोस्तों हमारे question मारकी value कितनी यह आ गई 40 multiply 85 अब दोस्तों क्या करेंगे इन दोनों का हम multiply कर देंगे तो यह 0 हमने वही रख दिया अब 4,520 की 0 रख दिया कहरी हुआ दो अब 4,822 दोस्तों कितना आ गई 34 तो question मारकी value कितनी यह आ गई यह वह भी क्रें मूल हमारे कितना आ गया चाउंटी सो तो इसका right option हो जाएगा option नमबर डी यह नहीं कि चाउंटी सो इसका right answer हो जाएगा next question देखते हैं दोस्तों next question हमारा यह रहा 12 kg चीनी का मूल 6 kg चावल के मूल के बराबर है तो ठीक है दोस्तों 12 kg चीनी तो चीनी को हमने सुगर कह लिया तो S हमने S से denote कर दिया तो 12 kg दोस्तों लिखते हैं सबसे पहले एक मिनट यहां पर दोस्तों यह 12 kg हमने 12 kg सुगर किसके बराबर है 6 kg चावल के बराबर है चावल को हमने आर बना दिया तेनी राइस हो गया तो ठीक है दोस्तों अब अगर यहां से हम 1 kg बराबर निकाले अगर हम निकाले दोस्तों यहां पर 1 kg राइस बराबर निकाले तो दोस्तों धर भाग हो जाएगा तो आजाएगा टू के जी सुगर इतना आजय बन जाएगा दोस्तों ये हमारा बन जाएगा तो अब पूछा क्या गया है 10 किलो चीनी 8 किलो चावल तो 10 केजी चीनी यहीं की सूगर दोस्तों प्लस 8 केजी चावल यहीं की राइस का मूल 1040 रुपए है तो दोस्तों इनका मूल कितना बता दिया गया एक हजार चालिस रुपाए है वही फार्मला दोस्तों हम लगा रहे है M.D.H.A.P.N. का डबलू तो अब पूछा क्या गया है एक किलो चेनी का मूल ग्याद कीजिए तो दोस्तों ये वन केजी सुगर का मूल लहम को बताना है तो उसका मूल लहम नमाल लिया X है तो अब दोस्तों हम यहाँ पे जानते हैं कि एक केजी राइस पराबर टू केजी सुगर है तो यहाँ पे हम इसमें क्या कर देंगे तो आठ केजी हमारा राइस है तो यह हर 1-2kg चीने मने कन्वर्ट हो रहा है तो यहां पे हम एक केजी, यह 1kg राइस के ज़री पे हम टू केजी रख देंगे तो यहां पे दोस्तों हो जाएगा 8-12-16, 16-10 कितना हो जाएगा 26 हो जाएगा 26 केजी हमारा सुगर हो गया बटे दोस्तों कितना हो जाएगा 1040 बराबर ये हो गया 1 kg सुगर अपान कितना हो जाएगा एक से दोस्तों अब अगर दोस्तों ये हम सिंपल कर लें ये kg सुगर ये kg सुगर इसको हम छोड़ देते हैं तो अब इसको हम छोटा कर लेते हैं कट कर देंगे दोस्तों अगर तो ये आ जाएगा हमारा तेरा से कट रहा तेरा दूने 26, तेरा अठे 104 दोस्तों हो गया, अभी दो से भी और कट जाएगा हमारा, यहां पर आ जाएगा 40, तो अब हम क्रास मल्टिप्लाई जब कराएंगे तो X बराबर हमारा कितना आ जाएगा, 40 रुपए तो दोस्तों एक किलो चीनी का मूल ले कितना आ गया, 40 रुपए तो इसका अफसर नमबर डिराइट हो जाएगा, अब दोस्तों आपको समझ में आया होगा, नेस्ट कुशन 29 से पूर्टाई भी भाजित हो जाए, तो दोस्तों अगर हम 29 का डिवाइड कर दें, 1265 में तो जो सेज बचेगा, तो वही हमारे इसका राइट अंसर हो जाएगा तो अगर हम यहाँ पे 4 बार ले जाएगा, तो 4 के समझ मुल्टिप्लाई करें अगर दोस्तों इसको घटाएं, तो यहाँ पे जी लो, यहाँ पे 1 और यहाँ पे हमारा 5 आ जाएगा दोस्तों अगर कुश नहीं बचा अब यहाँ पे हमारा 3 बार जाएगा दोस्तों 3 का मुल्टिप्लाई कर देंगे 3, 9, 27, 3, 6, 2, 8 अब यह दोस्तों कितना बचा इधर हमारा बचा, 18 बचा तो फाइनली अगर हम 1265 से 18 घटा देंगे तो 29 से पूर्टाया हमारा बिभाजित हो जाएगा तो इसका राइट एंसर हो जाएगा अपसर नमबर C नेक्ष्ट कुशन दोस्तों देखते है नेक्ष्ट कुशन हमारा ये रहा 25 मदों का आउसत 40 है परन्तु एक मद 50 के इस्थान पर 25 लिखा गया था वास्तविक माध ग्याद कीजिए तो दोस्तों मैं आपको बता दू 25 मदों का आउसत 40 है यहनी 25 बिक्ति है उनका आउसत परतेक बिक्ति का 40-40 है परन्तु एक मद 50 के इस्थान पर 25 लिखा गया था तो दोस्तों जहां पर 50 लिखना चाहिए था उस जगे पर गलती से हमने 25 लिख दिया तो हमने कितना कम लिखा तो हमने 25 ही कम लिखा तो वास्तिक माद धियात कीजिए तो जो हम यह 25 कम लिखा है यह 25 जो हमने कम लिखा था तो यह 25 हमारा इन 25 लोगों में बराबर बर बढ़ जाएगा तो जब यह 25 रुपया को हम 25 लोगों में बाटेंगे तो एक एक रुपया बढ़ जाएगा तो दोस्तों पहले एक बिक्ति को 40 रुपाय मिले थे और जब एक रुपिय और यहां से मिल लाएगा तो क्या कितना हो जाएगा? उनका मातधिया ने की? 41-41 हो जाएगा उनके पास तो इनका मातधिया हो जाएगा दोस्तों theta plus pi by 2 minus 3 sin theta plus 2 cos theta दोस्तों आपको बता दू यहाँ पे 2 cos theta minus pi by 2 तो pi by pi का value हम जानते हैं कितना होता है 180 तो अगर हम यहाँ पर लख दे 180 बटे 2 यानि कि 90 हो जाएगा दोस्तों तो हम जानते हैं दोस्तों यहाँ पर आज़ा अगर 2 cos 90 minus theta थीटा दोस्तों क्या होता है साइन थीटा होता है तो यहां पर मैं रख लिया दोस्तों साइन थीटा फिर प्लस कर लिया यहां पर साइन नाइंटी प्लस थीटा क्या होता है दोस्तों साइन नाइंटी प्लस थीटा हो जाएगा दोस्तों हमारा यहां पर कॉस्त थीटा होगा cos theta होगा अब लेकिन यहाँ पे हमारा चिन है क्या बनेगा तो दोस्तों चिन plus में ही रहेगा ठीक है यहाँ पे 3 दिया रखा है तो हमने यहाँ पे 3 लिख दिया अब यहाँ पे आगे जो दिया गया minus का 3 sin theta plus cut अब minus ही हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे minus ही बन जायगा मैनस का बाहर लगा है multiply करेंगे तो minus का 2 cos theta अब दोस्तों इसको हम हल कर लेते हैं तो 3 cos theta यह है यहाँ पे minus का 2 cos theta है तो 3 cos theta से ऐगर हम 2 cos theta घटा देगा तो यहाँ पे क्या बचेगा हमारा cos theta अब यहाँ पे minus 3 sin theta है प्लस का 2 साइन थीटा तो घटाएंगे तो माइनस का साइन थीटा बचेगा दोस्तों तो इसका आफसन नमबर क्या हमारा मैच कर रहा है आफसन नमबर A मैच कर रहा है दोस्तों आफसन नमबर इसका A राइट होगा नेक्ट कुशन देखते हैं दोस्तों नेक्ट कुशन हमारा ये रहा एक छात्र ने 6 विस्यों में 470 अंग प्राप्त किये है यदि प्रतेक विस्यों में अधिक्तम अंग 100 है तो उसके अंगों का प्रतिस्त ग्यात कीजिए तो मतलब एक शाट में 6 विसे में 470 अंग प्राप्त किये हैं और पूरांग कितने कहा दोस्तों अब प्रतेक विसे में अधिक्तम 100 अंग कहा है तो 6 विसे हैं तो 600 का पूरांग हो जाएगा हमारा तो प्रतिस्त निकालना इसलिए 100 का मल्टिप्लाई कर देंगे तो ये 2 0 ये 2 0 हमारे कैंसिल हो गए दोस्तों अब इसको हम 6 से कट कर दें अगर तो दोस्तों आजाएगा 6 7 42 हो जाएगा 5 बचा 50 हो गया 6 48 48 हो जाएगा बचा 2 20 हो गया तो 6 3 18 हो जाएगा फिर 6 3 18 हो जाएगा तो इतना पर्षेंट हमारा इसका 78.33% इसका राइट एंसर हो जाएगा आपसर नमबर C नेश्ट कुशन दोस्तों हमारा ये रहा एक आयत की लंबाई तथा चोड़ाई के अंतर 6 मीटर है यदि इसका परिमाप 64 मीटर तो इसका 6 तरफल गयाद कीजिए आयत की लंबाई यानि ल और चोड़ाई यानि बी का अंतर 6 तो हमने अंतर 6 रख दिया दोस्तों अब इसका परिमाप 64 मीटर है तो हम जानते हैं आयत के परिमाप क्या होता दोस्तों 2 L प्लस B बराबर कितना हो जाएगा हमारा 64 अब अगर हम L प्लस B बराबर निकालें दोस्तों यहां पे तो दो तेंच है दो दो नी चार तो यह equation हमारा first हो गया यह equation हमारा second हो गया जिसका छेतर फल कहरा निकालने के लिए दोस्तों हम L और B कमान निकालने के बाद तो दोस्तों हम उनका multiply कर लेंगे तो दोस्तों अगर हम equation first और second को हल करें तो B और B हमारा cancel हो जाएगा तो 2 L बराबर आ जाएगा हमारा 32 6 38 तो L बराबर दोस्तों हमारा क्या जाएगा 19 आ गया L का value हमने find कर लिया अब अगर दोस्तों हम यही से निकालें बी की value निकालें तो B बराबर आ जाएगा हमारा यानि जब यहां पर दोस्तों हम L की value रख देंगे 19 तो यह 96 इधर आएगा तो 19 से 6 गटा देंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा हमारा 13 और तो B की value हमारे तेरा multiply कर देंगे 13 नमिया 117 की 7 हासिल लगा दोस्तों कितना ग्यारा अब 13 कंदम 13 ग्यारा 24 तो दोस्तों यहां पर कितना आ गया हमारा इतने मीटर स्क्वाइर यह एरिया हमारा आ गया 247 मीटर स्क्वाइर आपसर नमबर इसका भी राइट हो जाएगा next question दोस्तों मारा यह रहा जैकि दस संख्याओं का समानतर माद्य 35 है और प्रतेक में 2 जोर दिया जाए तो संख्याओं की नई स्रेड़ी का माद्य बताओ दोस्तों दस संख्याओं का समानतरमाद 35 है यानि कि 10 बेक्ति हैं और उन दसों बेक्तियों को 35-35 रुपए मान लेजिएगा मिलता है यह प्रिक्तेक में 2 जोड दिया जाए तो दसों बेक्तियों में जब 2-2 और जोड़ा जाएगा तो कितना हो जाएगा हमारा 20 और हो योग कितना हो जाएगा 10 संख्याओं का योग बन जाएगा दोस्तों हमारा 35 multiply 10 दिन हमारा कितना हो जाएगा 350 अब दोस्तों जो करा 2-2 और जोड़ दिया जाए दसों में तो 20 और जोड़ जाएगा दोस्तों हमारा यह हो जाएगा 370 हो जाएगा तो अब पूछा गया है त संख्याओं की नई स्रेडी का मात धी गयात कीजिए तो हमने ये योग सम निकाल लिया तो नई स्रेडी का मात धी निकालना है दोस्तों तो मात धी बराबर हम करेंगे कितना दोस्तों यही हो जाएगा हमारा 370 बटे कितना 10 तो यह 0-0 तो कट कर देंगे तो फाइनली कितना आ जाएगा सेंग तीस आ जाएगा दोस्तों तो कितना हो जाएगा 37 अपसे नमबल डी राइट अबर next question दोस्तों मारा ये रहा ये दिया गया है सार्णी दी गई है विद्यारफियों दोरा पांच विश्वे में प्राप्त अंक दरसाती है ठीक है अब पूछा क्या गया सुनील और जग्दीश के कुल प्राप्त अंकों का अंतर सुनील ये हैं जग्दीश ये हैं इनके ये कुल प्राप्त अगर जोड़े हम तो 6, 6, 12, 6, 14, 6, 24, 24, 24, 24 हो गया 240 में अगर हम 55 और जोड़ दें दोस्तों तो 295 हो जाएगा अब अगर हम जग्दीश का अइड़ करें दोस्तों तो जग्दीश का अगर हम अइड़ कर लें तो 5, 9, 5, 14, 14, 15, 15, 15, 20 की 0 हो जाएगा दोस्तों हासिल लगा 2 4, 2, 6, 6, 3, 9, 9, 3, 12, 12, 14, 16, 16, 19 अब दोस्तों इनका अंतर कुछा है तो अगर हम इनका अंतर कर दें तो अंतर फाइनली कितना आ जाएगा हमारा आ जाएगा 5 और यहाँ पे 0, यहाँ पे 1 इसमें भी सेम कुशन दिया गया है कुशन में पूंचा गया है इतिहास और भूगोल दोनों में किसके प्राप्तांक अधिक्तम है तो दोस्तों इतिहास में यह हो गया हमारा और इतिहास और भूगोल दोनों में किसके प्राप्तांक अधिक्तम है तो इतिहास यह रहा गुल यह रहा किसके प्राप्टां का दिक्तम है इनको सबको जोड लेते हैं तो अगर हम धोस्तों इनको जोड़े हैं तो इतिहास और गुल का इनको हम जोड़े 65 में गियावन जोड देंगे दोस्तों तो 5-1 6 हो जाएगा और 6-5-11 हो जाएगा इनको जोड़ें दोस्तों तो 9-10 हो जाएगा 6-5-11-12 हो जाएगा इसको जोड़ते हैं दोस्तों तो 5 आ जाएगा और 4-3-7 आ जाएगा इसको जोड़ेंगे तो 7-2-9 आ जाएगा और 6-5-11 आ जाएगा तो दोस्तों किसका अधिक्तम दिख रहा है हमको 120 दिख रहा है यह highest 120 यह नहीं कि सुनील का अधिक्तम होगा प्राप्तां तो इसमें right option हो जाएगा B number next question देखते हैं दोस्तों next question हमारा फिर वही question आई इसमें पूचा क्या गया है आउसत अधिक्तम अंक किसने प्राप्त किये अधिक्तम अंक आउसत अधिकतम अंग किसने प्राप्ट किये तो इन सभी का जोड़ा जाएगा दोस्तों इन सब को अगर हम जोडते हैं तो इनको सब को जोड़ लेते हैं तो शे पांच एक छै नोशा पंदग्रा पंदग्रा पांच vиться की जीरो हो जाेगा हासर लगा दो होकडू चैप य हम जोड़ें तो नवएक दस पांद्रा पंदरा पंदरा की पांच निन दग दिया हासर लगा एक गया दोस्तों चैप ऑट आर है दोस्तों हो जाएगा 29 निश्ट जोड़ते हैं इसको 5, 9, 5, 14, 14, 15, 15, 20, 20 की 0, हासिल लगा 2, 4, 2, 6, 6, 3, 9, 9, 3, 12, 12, 12, 16, 16, 13, 19 निश्ट देखते हैं 7, 2, 9, 9, 1, 10, 10, 15, 15, 15, 15 की 5 हमने रख दिया हासिल लगा कितना दोस्तों 1, 2, 6, 5, 11, 12, 12, 15, 17, 17, 17, 22, 25, 27 तो दोस्तों अधिक्तम अंग किसने प्राप्त किये और सत अधिक्तम अंग किसने प्राप्त किये तो दोस्तों इसका आइंसर क्या हो जाएगा? आपसर नमबर भी राइट हो जाएगा. निश्ट कुशन देखते हैं कि निष्ट क्वेशन हमारा ये रहा दस वर्सों में एक निष्चित धन्रास साधान ब्याची किस वार्षिक दर्से स्वयम की दोगुना हो जाएगी दोस्तों ऐसे क्वेशन करने के लिए बिल्कुल सिंपल मैथर देख लीजिएगा कि अता हो गए दस वर्सों में तो कोई और सम्रस एक निष्चित धन्रास कितनी है साधान ब्याची किस वार्षिक दर्से से स्वयम की दोगनी हो जाएगी स्वयम दिगनी हो गई दस वर्स में का था 100 रुपिया था वो दस वर्सों में दोगना हो गया तो यहां पर यह 100 रुपिया और 200 रुपिया का अंतर कितना हो जाएगा दोस्तों 100 तो अब यह 100 बटे हमारा 10 हो जाएगा यह फाइनली हमारा कितना आ गया अंतर कितनी आ गया 10% हो गई बस दोस्तों एंथर इसका 10% हो जाएगा नेक्ष कोईशन देखते हैं दोस्तों नेक्ष कोईशन हमारा ये रहा दो संख्याओं का HCF 4, LCM के अन दो गुर्णखंड 5 और 7 इन में से छोटी संख्या ग्याद कीजिए तो दोस्तों जो HCF दिया गया है इसी का हम LCM के जो दो अन गुर्णखंड दिये गए हैं इसमें मल्टिप्लाई कर देंगे जो छोटी होगी वही बता देंगे तो 4 का मल्टिप्लाई कर हम 5 में करें तो 4, 25, 20, 4, 60, 28 हो जाएगा दोस्तों तो छोटी संख्या पूंचा गया इसलिए छोटी संख्या हमारा यहां पर क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा अपसन नमर इसका C राइट हो जाएगा नेश्ट कॉशन देखते हैं दोस्तों नेश्ट कॉशन हमारा यह रहा इस एक कारे का 50% एक दिन में समाब करता है इस जो है कोई एक काम है दोस्तों माना काम कितना है दोस्तों एक है तो इसका 50% वर्क वो एक दिन में खतम कर देता है तो यानि कि 50% वर्क यानि एक काम का एक बिटे दो हो जाएगा अब कहागा टी उसी कारे का अब टी आ जाओ टी उसी कारे का यानी कारे क्या है? एक टी उसी कारे का 25 प्र founder 1 धिन में खतम करता है? तो जब 25 प्र currently स् ensurendance करें गया है तो दोनों मिलकर उसी कारे को कितने दिन में समप करेंगे दोनों की छमता हमको पता है कि एक दिन में ये आधा काम खतम करता है ये एक दिन में एक बटे चार काम खतम करता है तो S और T की छमता अगर हम टोटल जोर दें दोनों की एक बटे दो प्लस एक बटे चार तो यहां पे आ जाएगा दोस्तों चार हमारा इसका LCM हो जाएगा यहां पे दो प्लस वन तो फाइनली दोस्तों आ गया तीन बटे चार आ गया तो अब जो तीन बटे चार आ गया तो दोनों मिल करके उस काम को कितने दिन में खतम करेंगे तो दोनों की छंता हमको पता चल गए कितनी है, तीन बटे चार है, तो काम हमारे पास टोटल कितना है, एक, इनकी छंता कितनी है आगए, तीन बटे चार, अब इसको जब भाल करेंगे दोस्तों, तो एक बन जाएगा, चार बटे तीन, अब इसको भाग देंगे तो 3 वंजा 3 और 10 हो गया पॉइंट रखने पर 3-3-9-3-3-9 तो फाइनली दोस्तों आ जाएगा 1.33 तो इसका आफ्टर नमबर C राइट हो जाएगा नेश्ट कुशन देखते हैं दोस्तों नेश्ट कुशन हमारा ये रहा दो संख्याओं का अनपात तीन अनपात एक तथा योगफल बहत्तर है दोनों संख्याओं का अंतर ग्याद कीजिए तो दोस्तों दो संख्याओं दी गई तीन अनपात एक इनका योग भल बहत्तर दिया है जब एक बराबर अठारा है तो तीन बराबर चाउवन हो जाएगा दोस्तों और दोसे संख्या हमारी कितनी आ जाएगी अठारा आ जाएगी अब दोस्तों अब चाउवन और अठारा का हम चोटे बच्चे की आयू गयात कीजिए तो दोस्तों इसको हम कोई एक आपसन लेके हल करते हैं अगर दोस्तों हम यहाँ पे आपसन नमबर A ले लिया तो अगर आपसन नमबर A लेंगे तो कहा गया चार वरसों के अंतराल से जन्मे चार बच्चों की आयू का योग अरतालिस है तो पहले सबसे चोटे बच्चे की आयू पूछा गया तो इनमें से चोटे बच्चे की ही आयू ज़ा दी गई है तो हमने कोई एक आपसन लेके साल किया आपसन लेके कर दोस्तों इसको साल करेंगा तो question बहुत ही simple है जल्दी हल हो जाएगा तो हमने आपसन ले लिया A तो मानच सबसे चोटे बच्चे किया हुए कितनी है चार तो अब चारों की चार चार साल का अंतराल है तो अगला हो जाएगा आठ का फिर अगला हो जाएगा 12 का और अगला हो जाएगा 16 का अब अगर दोस्तों इनको सब को जोड लें जोडने पर हमारा 48 आ जाएगा तो हमारा राइट एंसर आपसन नमबर A ही हो जाएगा नहीं तो नहीं होगा जोडते हैं दोस्तों ये 12-8-20 और ये 16-4-20 तो दोस्तों 20, 20 कितना हो जाएगा 40 तो यहां पे 42 पहुँँचना है तो ये आपसन नमबर हमारा 1st राउं हो जाएगा अब हम अगर आपसन नमबर 2nd ले लहें दोस्तों तो पाँस ले लिया, पाँस में अगला बच्चा हो जाएगा 9 का हो जाएगा, अगला हो जाएगा 13 का, अगला हो जाएगा 17 का अब अगर दोस्तों इनकों सब को जोड़े 9, 4, 13, 13, 26 26 में अगर हम 10 और आइड कर दें 26, 36, 36 में फिर 7 और आइड कर देंगे दोस्तों, तो 43 आएगा हमको पहुँशना 48 तक योग 48 नहीं हो रहा, तो आपसन नमबर हमारा ये भी राइट हो जाएगा, अब हम आपसन ले ले लेते हैं दोस्तों, 6 ले ले लेते हैं, तो 6 अगला हो जाएगा, 10 फिर अगला हो जाएगा 14 फिर अगला हो जाएगा, 18 अब अगर दोस्तों इनकों जोड़ते हैं तो 14, 6, 20 14, 6, 20 हो गया 20, 10, 30, 30 और 18, 48 तो दोस्तों इनका योग हमारा 48 बना है इसका मतलब क्या होगा दोस्तों आपसर नंबर इसका सी राइट हो जाएगा तो आई होग दोस्तों आपको समझ में आया होगा चलिए नेश्ट कोईशन देखते हैं दोस्तों और आज का यह हमारा अंतिम कोईशन होगा तो यह कोईशन दिया गया है माता पिता तथा दो बच्चों की आवसत आयू क्रमता 30 वर्स तथा 8 वर्स है तो परिवार की आवसत आयू ग्याद कीजिए माता पिता यानि दो बेक्टी हो गए इनकी आवसत आयू कितनी दी गई है 30 वर्स तो यहाँ पर फादर और मदर तो इनका योग कितना हो जाएगा 30 multiply दो दिन हमारा आ जाएगा 60 अब कहा गया दो बच्चों की आवसत आयू यहाँ पर दो चिल्डरन दो चिल्डरन की आवसत आट दी गई है तो यहाँ पर दो का multiply कर देंगे तो इनका योग हमारा निकल आएगा तो आट दोना सोला अब अगर हम पूरा जोड़ें दोस्तों तो यह आजाएगा 76 अब पूछा गया परिवार की आवसत आयू अगर दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों में ज़ादा ज़ादा सेयर करिएगा और हाँ दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हों तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा और बिल घंटी जरू दबा लीजेगा तो आज के लिए इतना ही जय हिंद